दोस्तों, आज इस खास वीडियो में हम जानेंगे शरीर में Vitamin D और कैल्शियम की कमी से होने वाले रोगों के बारे में, Vitamin D और कैल्शियम की कमी को घर पर आप किस तरह से पूरा कर सकते हैं इसके बारे में। साथ में हम ये भी जानेंगे कि अगर शरीर में Vitamin D या फिर कैल्शियम की कमी हो जाए तो किस तरह के सिम्टम्स दिखते हैं, किस तरह के लक्षण दिखते हैं। तो वीडियो से बने रहिए और अंत तक जरूर देखिएगा और ये जानकारी अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दिया कीजिए, है ना। जब आप वीडियो को लाइक करते हो, पसंद करते हो तो हमारा मोटिवेशन अप होता है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, कई दूसरे जरूरी विटामिन और पोषक तत्वों की ही तरह Vitamin D भी हमारे शरीर के लिए बहुत ही जरूरी है। हड्डियां, दांत, मांसपेशियों को, पूरे शरीर को हेल्दी और स्ट्रांग बनाए रखने के लिए Vitamin D की आवश्यकता होती है। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि हमारे भारत में ही लगभग 70 से 75 फीसदी लोग Vitamin D की कमी से जूझ रहे हैं। दोस्तों, ये शरीर में कैल्शियम के लेवल को कंट्रोल करता है। मजबूत हड्डियों के लिए Vitamin D बहुत ही आवश्यक है। यह कैल्शियम को सोखकर हड्डी को मजबूत बनाने का काम करता है। साथ ही यह शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी कि इम्यूनिटी को स्ट्रांग करता है। तो चलिए सबसे पहले ये जानते हैं कि कैसे पता चलेगा कि शरीर में Vitamin D की कमी हो गई है, इसके क्या सिम्टम्स होते हैं। शरीर में Vitamin D की कमी होने का सबसे बड़ा संकेत है कि हर वक्त थकान महसूस होना। अगर सही डाइट लेने और रात में 7 से 8 घंटे की नींद लेने के बावजूद भी थकान महसूस होती हो तो ये हो सकता है शरीर में Vitamin D की कमी से हो रही हो। इस Vitamin D की कमी की वजह से हद से ज्यादा थकान महसूस होती है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा हो तो आप जरूर जांच करवा लीजिए और जानने की कोशिश कीजिए कि कहीं आपके शरीर में इस विटामिन की कमी तो नहीं हो गई है। दोस्तों, Vitamin D शरीर में कैल्शियम को सोखने के लिए भी जरूरी होता है। हड्डियों, मांसपेशियों और दांत को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम का सेवन जरूरी है। लेकिन कैल्शियम शरीर में तब तक ऑब्जर्व नहीं होगा जब तक शरीर में Vitamin D ना हो। तो ऐसे में अगर आपको अक्सर पीठ में दर्द रहता हो, हड्डियों में दर्द रहता हो, तो ये भी Vitamin D की कमी के संकेत हो सकते हैं। शरीर में लंबे समय तक रहने वाले दर्द और Vitamin D की कमी के बीच भी लिंक है। अगर आपको कहीं भी चोट लग जाती है लेकिन उस चोट को ठीक होने में जरूरत से ज्यादा वक्त लग रहा है तो ये भी शरीर में Vitamin D की कमी के संकेत हैं। इसके अलावा इन्फेक्शन से लड़ने और शरीर में सूजन और जलन को रोकने में मदद करता है Vitamin D. तो ऐसे में जब शरीर में इस विटामिन की कमी हो जाती है तो घाव के ठीक होने की प्रक्रिया स्लो हो जाती है। अगर आपको हर वक्त डिप्रेशन और एंजाइटी फील होती हो, आपका मूड बात-बात पर खराब हो जाता है, तो ये भी आपके खून में Vitamin D की कमी के संकेत हो सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, हेयर फॉल यानी बालों का झड़ना सिर्फ डैंड्रफ या फिर केमिकल वाले प्रोडक्ट यूज करने से ही नहीं होता, बल्कि अगर शरीर में Vitamin D की कमी हो जाए तो इस वजह से भी बहुत ज्यादा बाल गिरने लगते हैं। चलिए अब जानते हैं कि शरीर में Vitamin D की कमी अगर लंबे वक्त तक रहे, लंबे समय तक Vitamin D की कमी रह जाए तो कौन-कौन से रोग होने के चांसेस होते हैं। दोस्तों, Vitamin D की कमी से शरीर में सूजन होने लगती है। जब शरीर को धूप नहीं मिलती तो Vitamin D बनाने वाले तत्व कोलेस्ट्रॉल में बदल जाते हैं। Vitamin D का स्तर कम होने से इम्यून सिस्टम तेजी से कम होने लगता है। इससे सर्दी, जुकाम, इन्फेक्शन और बीमारियों की शिकायत बढ़ जाती है। इसके साथ ही इसकी कमी से हड्डियां कमजोर हो जाती हैं, मसल्स पेन होना शुरू हो जाएगा, दांत कमजोर हो जाएंगे, दांतों में दर्द होने लगेंगे, कैविटी लग जाएगी। Vitamin D की कमी दोस्तों हमारे दिमाग पर भी असर डाल सकता है। Vitamin D दिमाग में केमिकल से सेरोटोनिन और डोपामीन बनाने में अहम भूमिका निभाता है। इसलिए हेल्दी ब्रेन के लिए शरीर में Vitamin D का स्तर ठीक होना चाहिए। Vitamin D की कमी से अस्थमा भी हो सकता है। Vitamin D सूजन पैदा करने वाले प्रोटीन को फेफड़ों से दूर रखने का काम करता है। अगर इस विटामिन की कमी होती है तो सूजन बढ़ने लगती है और अस्थमा की दिक्कत हो सकती है। इसके अलावा Vitamin D की कमी से ब्लड प्रेशर बढ़ने का खतरा होता है। इसकी कमी से हार्ट अटैक तक आ सकता है। इसके अलावा दोस्तों, मोटापे के साथ साथ Vitamin D की कमी से भी डायबिटीज हो सकता है। मोटापा और Vitamin D की प्रॉब्लम एक साथ हो जाए तो शरीर में ब्लड शुगर लेवल बढ़ने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। Vitamin D बच्चों के लिए भी खतरनाक साबित हो सकती है। बच्चों में लंबे समय तक इस विटामिन की कमी होने से एनीमिया रोग हो सकता है। तो दोस्तों, Vitamin D की कमी से इतने भयंकर भयंकर रोग होते हैं, तो इसके लिए जरूर आप अपने सेहत का ध्यान रखें और इसे पूरा करना कोई बड़ी बात नहीं है। आप सिर्फ सूर्य की रोशनी लेकर Vitamin D की कमी को पूरा कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ सूर्य की रोशनी के अलावा आप किस तरह डाइट के जरिए कौन सी खाने वाली चीजें अगर शामिल करते हो डेली रूटीन में तो Vitamin D की कमी पूरी हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपके शरीर में Vitamin D की कमी है या फिर इस तरह के सिम्टम्स दिख रहे हैं तो आप अपने डाइट में मशरूम, बादाम, दूध, मक्खन, पनीर को जरूर डाइट में शामिल कीजिए। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो फिश खाइए, नहीं तो बाजार में आपको कॉड लीवर ऑयल मिलेगा, फिश ऑयल मिलेगा। फिश ऑयल के जरिए भी Vitamin D की कमी को पूरा कर सकते हैं। इसके अलावा गाजर का जूस पीजिए, इसमें भी Vitamin D की मात्रा काफी ज्यादा होती है, है ना। और सबसे बढ़िया तरीका है आप रोजाना दूध पी लीजिए। एक गिलास रोजाना दूध पी लेंगे तो शरीर में Vitamin D की कमी और कैल्शियम की कमी नहीं होगी। और सबसे अच्छा यह है कि सुबह का धूप लीजिए। सुबह 6 से 7 बजे का 10 से 15 मिनट धूप ले लीजिए। धूप में बैठकर आराम से आप योगा प्राणायाम कीजिए, अनुलोम विलोम कीजिए, है ना। इससे Vitamin D भी मिलेगी और आपका योगासन भी, प्राणायाम भी हो जाएगा। चलिए अब जानते हैं कैल्शियम के बारे में। कैल्शियम हमारे शरीर के लिए इतना जरूरी क्यों है, कैल्शियम की कमी को पूरा किस तरह किया जा सकता है और, और अगर कैल्शियम की कमी हो जाए तो शरीर में किस तरह के सिम्टम्स दिखते हैं। दोस्तों, कैल्शियम शरीर को मिलने वाले सबसे महत्वपूर्ण मिनरल्स में से एक है।
हमारे शरीर का लगभग निन्यानवे फीसदी कैल्शियम हड्डियों और दांत द्वारा ग्रहण किया जाता है। कैल्शियम हड्डियों और दांतों का निर्माण करते हैं। यदि शरीर को पर्याप्त कैल्शियम ना मिले तो हड्डियों और दांतों में कमजोरी आ सकती है। हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम और Vitamin D साथ साथ काम करते हैं। कैल्शियम पुरानी हड्डियों को रिप्लेस करके नई हड्डियां बनाता है और Vitamin D कैल्शियम को अवशोषण करने में मदद करता है। इसलिए कैल्शियम और Vitamin D दोनों का पर्याप्त मात्रा में सेवन फायदेमंद होता है। यदि हम जरूरी कैल्शियम की मात्रा डेली डाइट में लेते रहें और हमारे शरीर में Vitamin D की कमी है तो वह कैल्शियम अवशोषित नहीं होगा और शरीर के लिए भी फायदेमंद नहीं होगा। कैल्शियम का मेन सोर्स हमारा डाइट होता है। कैल्शियम की जरूरी मात्रा अलग-अलग उम्र के लोगों के लिए अलग-अलग होती है। तो चलिए शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर क्या नुकसान हो सकते हैं इसके बारे में जरा गौर करते हैं। दोस्तों, शरीर में कैल्शियम कम होने की स्थिति को हाइपोग्लाइसेमिया कहते हैं। कैल्शियम कम होने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का खतरा बढ़ जाता है, जिनमें हड्डियों के टूटने या फिर गंभीर रूप से चोटिल होने की संभावना बढ़ जाती है। हड्डी एवं दांत कमजोर होने लगते हैं, हार्ट की बीमारी होने की संभावना बढ़ जाती है। तो जरूरी है कि शरीर में कैल्शियम की मात्रा बराबर रखी जाए। तो शरीर में कैल्शियम की पर्याप्त मात्रा बनाए रखने के लिए क्या करना होगा देखते हैं। तो इसके लिए दोस्तों कैल्शियम युक्त डाइट लें। कैल्शियम वाली चीजें खाकर हम कैल्शियम की कमी को पूरा कर सकते हैं। इसमें आप डेयरी प्रोडक्ट ले सकते हैं, दूध, दही, पनीर, छाछ लीजिए, ब्रोकली, टोफू ले सकते हैं, हरी सब्जियां लीजिए। हरी सब्जियां भी कैल्शियम का पावर हाउस होती हैं। आप मछलियां भी डाइट में शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा बीन्स खाइए, इसमें भी कैल्शियम काफी मात्रा में होती है। बादाम खा सकते हैं, या फिर या फिर एक अन्न होता है जिसका नाम है रागी, इसमें काफी मात्रा में कैल्शियम होता है। आप रागी का चीला बनाकर खाइए, इसका आप इडली डोसा वगैरह बनाकर खाइए, रागी माल्ट बनाकर पीजिए, कैल्शियम का बहुत अच्छा सोर्स होता है। इसके अलावा आप तिल का सेवन कीजिए, तिल में भारी मात्रा में कैल्शियम होता है। इस गर्मी के मौसम में आप तिल का सेवन करना चाहते हैं तो भिगो कर कीजिएगा, है ना। तिल की तासीर गर्म होती है और इसे भिगो देने से इसकी तासीर जो है नॉर्मल हो जाती है। तो रोजाना लगभग तीन से चार चम्मच भीगे हुए तिल का सेवन इस गर्मी के मौसम में कर सकते हैं। रात को भिगो दीजिएगा और सुबह इसे खा लीजिएगा। इसके अलावा मैं आपको एक रेसिपी बताता हूँ जिसके जरिए आप कैल्शियम और Vitamin D दोनों ही पूरे कर सकते हो। तो आपको इसके लिए करना क्या होगा, सात से आठ बादाम पानी में भिगो कर रख दीजिए। आप रागी इस तरह बाजार से मंगवा लीजिए, है ना। रागी का पाउडर बना लीजिए। आपको यहाँ पर लेना है आधा गिलास पानी और एक गिलास दूध। आधा गिलास पानी में आपको तीन से चार चम्मच रागी के पाउडर को डालकर घोल लेना है। इस तरह मिलाना है ताकि रागी का गांठ ना बने। घोलने के बाद एक पैन लीजिए, पैन में रागी के घोल को डाल दीजिए और साथ में एक गिलास दूध डाल दीजिए और इसे धीमी आंच पर गर्म होने दीजिए। बादाम जो आपने भिगोया था इसे छील लीजिए और इसे क्रश करके इसमें ऐड कर दीजिए और इसे चलाते रहिए। मिठास के लिए आप इसमें मिश्री ऐड कर सकते हैं। अगर आप डायबिटिक हैं तो यहाँ पे मिश्री नहीं लेना है, ध्यान रखिएगा।
इस घोल को पाँच से सात मिनट धीमी आंच में चलाते रहिए। आप देखेंगे कि ये थोड़ा सा गाढ़ा होता जाएगा। आप चाहें तो इसमें पानी या दूध और ऐड कर सकते हैं, इसे पतला भी बना सकते हैं। जब ये अच्छे से पक जाए तो इसे किसी मग में या गिलास में निकाल लीजिए और इसका सेवन सुबह नाश्ते में कीजिए। इससे दोस्तों शरीर में Vitamin D की कमी भी पूरी हो जाएगी और कैल्शियम की कमी भी बहुत तेजी से पूरी होगी। इसका सेवन वीक में तीन दिन कर सकते हैं और लगातार तीन से चार महीने तक कीजिए। जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द से छुटकारा भी मिलेगा और शरीर में जो न्यूट्रिशन की कमी है इसे भी ये पूरा करेगा। दोस्तों इसका सेवन बच्चे, बूढ़े, जवान, स्त्री, पुरुष सभी लोग कर सकते हैं। ये पचने में आसान होता है, इसे लेने का किसी भी प्रकार का कोई भी नुकसान नहीं होता है। इसमें जितनी ही चीज़ों का इस्तेमाल किया गया है ये पूरी तरह से नेचुरल है, तो बेफिक्र होकर इस्तेमाल कीजिए और इस गर्मी के मौसम में भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ले सकते हैं। तो दोस्तों आज हमने जाना Vitamin D और कैल्शियम के बारे में, इसकी कमी से होने वाले रोगों के बारे में, इसकी कमी को आप कैसे दूर कर सकते हैं इसके बारे में, डाइट के बारे में। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो, ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, परिवार के सदस्यों के साथ, और जाते जाते जरूर वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। तो कल एक नए वीडियो के साथ, नए जानकारी के साथ फिर से हाजिर होता हूँ। तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और हमेशा स्वस्थ रहिए।